Hello everyone, welcome to Beat The Street. तो आज इस Q3 analysis में हम बात करने वाले हैं SBI card के RESULT के बारे में। जी हाँ, इस वीडियो में हम SBI card के क्वार्टर एनालिसिस करेंगे और उसका पूरा बिजनेस परफॉर्मेंस का हम आपको उसकी जानकारी देंगे। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। सबसे पहले बात करते हैं कुछ मेजर हाईलाइट्स की। देखिए, SBI card के जो रिजल्ट्स रहे करीबन 2540 करोड़ रुपए का रेवेन्यू रहा है। अगर क्यू ऑन क्यू बेसिस पे कंपेयर किया जाए तो 2512 करोड़ था और अगर हम वाई ऑन वाई बेसिस पे कंपेयर करें तो पच्चीस करोड़ रुपए था। वहीं पे अगर पैट की बात करते हैं 210 करोड़ रुपए का रहा है और जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर पिछले क्वार्टर की बात करें तो 206 करोड़ था। वहीं पे अगर एक साल पहले की बात करें तो 434 करोड़ रुपए था। अभी इसके पीछे जो बड़ी वजह है वो है प्रोविजनिंग। प्रोविजनिंग के कारण यहाँ पे SBI card के रिजल्ट्स थोड़े म्यूटेड रहे हैं। अगर आप देखेंगे म्यूटेड मतलब यहाँ पे नॉर्मल ग्रोथ देखने को मिली है। अगर एनपीए की बात करते हैं तो 0.56% रहा है। अगर हम इसे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे करें तो 1.52%, वाई ऑन वाई बेसिस पे 0.83%। वहीं पे अगर हम जीएनपीए की बात करते हैं तो 1.61% रहा है और अगर इसे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो 4.29% रहा है। वहीं पे अगर हम देखें तो 2.47% वाई ऑन वाई बेसिस पर रहा है। ओवरऑल देखेंगे तो एनपीए के फिगर्स काफ़ी अच्छे रहे हैं क्यू ऑन क्यू बेसिस पे और वाई ऑन वाई बेसिस पे। वहीं पे अगर हम पैट की बात करें तो PAT Q on Q basis पे थोड़ा बढ़ा है, लेकिन यहाँ पे वाई ऑन वाई बेसिस पे कम हुआ है। परफॉर्मा एनपीए क्या होता है, मैं आपको हर बार बताता आया हूँ हर फाइनेंशियल रिजल्ट्स में। परफॉर्मा एनपीए बेसिकली अभी सरकार ने मतलब सुप्रीम कोर्ट ने 31 अगस्त को एक ऑर्डर पास किया था जिसके तहत कोई भी नई एनपीए यहाँ पे डिक्लेयर नहीं किए जा सकते। अगर वो 31 अगस्त का ऑर्डर हटा के एनपीए डिक्लेयर कर दिया जाए तो कितना एनपीए होगा, ये होता है परफॉर्मा एनपीए। मतलब हमारे लिए जो सही अगर मैट्रिक है, हमें अगर जज करना है एनपीए तो हमें परफॉर्मा एनपीए देखना रहेगा। 1.58% था और ये पिछले क्वार्टर में 2.7% था। वहीं पर अगर परफॉर्मा जीएनपीए की बात करें जो पहले 7.5% था वो अभी कम होकर 4.5% रह गया है। तो इस तरीके से आप देखेंगे असेट क्वालिटी फ्रंट पे कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया है। और उसी के साथ मैं आपको एक और खबर बताना चाहूँगा, करीबन 202 करोड़ 34 लाख रुपए के बैंक की जो SBI card की जो असेट्स है वो अभी रिस्ट्रक्चरिंग में गई हैं। रिस्ट्रक्चरिंग मतलब जिन लोग ने अपने लोन्स के लिए रिस्ट्रक्चर करने के लिए अप्लाई किया है। अभी हम बात करते हैं पूरे बिजनेस की और पूरे परफॉर्मेंस की। देखिए, अगर हम बात करें परफॉर्मेंस हाईलाइट, जैसा मैंने बताया 210 करोड़, टोटल इनकम 2540 करोड़, मैनेजमेंट ओवरले प्रोविजन ये ग्यारह सौ तेईस, ग्यारह सौ तेरह करोड़ रुपए का है और जो पहले 758 करोड़ था। देखिए, management overlay provision basically company ने इसलिए बनाया है क्योंकि वो जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है और जो कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट है, इसके चलते जो अनसर्टेनिटी है वो करीबन प्रोविजन उसके कारण बना है। अभी मैनेजमेंट ओवरले जो प्रोविजन था, अभी अगर आप देखेंगे सात सौ अट्ठावन करोड़ से यहाँ पे ग्यारह करोड़, तो करीबन साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए तो प्रोविजन में ही चला गया। मतलब अगर आप साढ़े तीन सौ करोड़ को अगर नेट प्रॉफिट में जोड़ दे तो करीबन बैंक की जो परफॉर्मेंस होती है वो आपको देखेगा तो आपको अच्छा लगेगा। कैसे साढ़े तीन सौ करोड़ प्लस दो सौ दस करोड़ करते हैं तो करीबन यहाँ पे पाँच सौ चालीस करोड़ रुपए का बैठता है। तो इससे हमें पता पड़ता है मैनेजमेंट ओवरले प्रोविजन बेसिकली मैनेजमेंट के कंफर्ट के लिए है और ताकि बैंक की जो फिनेंशियल हेल्थ है वो मेंटेन रहे। तो ये मैंने आपको समझाया, मैनेजमेंट ओवरले प्रोविजन एक नुकसान नहीं है, ये बस फ्यूचर एक तरीके का फ्यूचर एक्सपेंस है, फ्यूचर लॉस है जो हो सकता है, लेकिन अभी भी हुआ नहीं है। अगर आप आर ओ ए देखेंगे तो करीबन 3.3% रहा है, वहीं पे आर ओ ए ई देखेंगे, रिटर्न ऑन एसेट्स एम्प्लॉयड पे देखेंगे तो 13.8% रहा है। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रेशियो होता है वो 23.7% रहा, जो पिछले आ, साल भर पहले यहाँ पे क्वार्टर थ्री में एफ वाई ट्वेंटी में 19.2 था। ठीक है, अभी हम बात करते हैं की मैट्रिक्स। की मैट्रिक्स में हमें बैंक की यहाँ पे बिजनेस के बारे में पता पड़ेगा। कार्ड इनफोर्स मतलब जो टोटल कार्ड है वो ग्रू हुए हैं अगर आप देखेंगे 15% से, जो कि अभी 1.15 करोड़ है, जो क्वार्टर थ्री एफ वाई twenty one में थे। और अभी अगर आप पिछले उससे बात करें, पिछले साल से कंपेयर करते तो करीबन 1 करोड़ थे। तो यहाँ पे वाई ऑन वाई बेसिस पे मैनेजमेंट ने कंपैरिजन दिया है। अगर आप स्पेंड्स देखें तो 8% से बड़ी है वाई ऑन वाई बेसिस पे, जो अभी सैंतीस हज़ार सात, करीबन सैंतीस हज़ार आठ सौ करोड़ की है, वो पहले पैंतीस हज़ार एक सौ पैंतीस करोड़ की थी। मार्केट शेयर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे मार्केट शेयर बढ़ना चाहिए। अवेलेबल टिल नवंबर 18.8% यहाँ पे कंपनी का मार्केट शेयर रहा है। और अगर आप स्पेंड्स के अंदर देखें तो 20.2% रहा है। स्पेंड्स हम अगर कंपेयर करते हैं तो पहले 17.8% था और वहीं पे अगर हम कार्ड इनफोर्स को कंपेयर करें तो 18.8 से पहले यहाँ पे 18.1 था। कंपनी का मार्केट शेयर बढ़ने के पीछे रीजन है एचडीएफसी बैंक, जिसे यहाँ पे आ, क्रेडिट कार्ड बेचने पे, क्रेडिट कार्ड नए इशू करने पे आरबीआई ने बैन लगा रखा था, लेकिन वो जो बैन लगाया है वो दिसंबर में लगाया, ये फिगर नवंबर तक के। मतलब आप समझिए कि अगर नवंबर तक ही कंपनी का फिगर इतना शानदार है बिजनेस परफॉर्मेंस, तो दिसंबर में कैसा होगा, क्योंकि दिसंबर में तो एचडीएफसी ने कार्ड इशू नहीं किए, तो सारा जो मार्केट कैप्चर है नंबर वन से नंबर टू का, H D F C number one है और S B I card number two है, तो यहाँ पे मार्केट और अच्छे से कैप्चर किया होगा। तो अब जब भी इसके अपडेट आएंगे, थोड़े दिन बाद ही आरबीआई का क्वार्टरली मैनुअल आ जाएगा, क्वार्टरली डेटा आएगा, उसमें हमें वापस एक्चुअल फिगर्स पता पड़ेंगे, तो हम आपको और जानकारी दे पाएंगे। अगर आप देखें न्यू अकाउंट वॉल्यूम तो 8% बढ़ी है नौ लाख अठारह हज़ार से। और उसी के साथ अगर हम बात करते हैं जी एन पी ए, जो कि मैं बता ही चुका हूँ, रिसीवेबल अपने लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Profit and loss, interest income करीबन ग्यारह सौ अड़सठ करोड़ रुपये रही है। उसी के साथ अगर फीस एंड सर्विसेज से इनकम देखें तो 25 करोड़ से बढ़ के 25 करोड़ से बढ़ाकर 1107 करोड़ रही है, जो पहले 1080 करोड़ थी। वहीं पे अदर इनकम 62% से बढ़ के एक सौ सैंतीस करोड़ रुपये रही है, जो पहले चौरासी करोड़ थी। ऑपरेटिंग कॉस्ट कंपनी की सेवन पॉइंट वन परसेंट से बढ़ी है। कंपनी का अर्निंग्स बिफोर क्रेडिट कॉस्ट यहाँ पे कंपनी का 931 करोड़ रुपीस रहा है। मैनेजमेंट ओवरले प्रोविजन मैं आपको समझा चुका हूँ। यहाँ पे एक और जो एक फिगर है impairment losses and bad debts. Basically ये ऐसे एक्सपेंसेस जो हो चुके हैं, ये कंपनी को नुकसान है। तो जो क्वार्टर थ्री में रहा है वो छः सौ अड़चास करोड़ रुपए का था और जो पिछले उसमें था वो 376 करोड़ का था। इसके पीछे क्या रीज़न है? बेसिकली यहाँ पे जो प्रोविजंस और बैड डेब्ट्स होते हैं ये कोविड के चलते हुए, अगर आप पहले पिछले साल कोविड तो था नहीं, लेकिन इस साल कोविड था, तो इसके कारण यहाँ पे थोड़े बहुत एक्सपेंसेस, थोड़ा बहुत खर्चा हुआ है। पैट और पीबीटी की हम बात कर ही चुके हैं। अभी यहाँ पे नाइन मंथ्स का फिगर है। बैलेंस शीट में हम देखें तो यहाँ पे जो बैलेंस शीट साइज है वो सत्ताईस हज़ार दो सौ सतहत्तर करोड़ है, जो पहले छब्बीस हज़ार करोड़ था। और ग्रॉस एडवांसेस की बात करें तो करीबन पच्चीस हज़ार एज ऑफ दिसंबर 2020 यहाँ पे पच्चीस हज़ार twenty five thousand seven fifty crore है और पहले ये जो फिगर था वो twenty four thousand seven hundred and seventy six crore था। असेट क्वालिटी और हम कैपिटल एडिक्वेसी की बात कर चुके हैं। क्रेडिट रेटिंग की बात करें तो यहाँ पे triple A rating stable CRISIL की है और A one plus short term के लिए है। इकरा की रेटिंग ट्रिपल ए स्टेबल और जो शॉर्ट टर्म के लिए ए वन प्लस है। तो क्रेडिट रेटिंग काफ़ी अच्छी है और यहाँ पे T one T two capital हम लोग उसके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और अगर आप हमारा और एनालिसिस जानना चाहते हैं तो हम इसे ब्लॉग स्पॉट पे भी लेके आ रहे हैं, जिसका लिंक हम लोग जैसी ब्लॉग हम लोग बना देंगे तो अपलोड कर देंगे। उसी के साथ अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे कुछ बैलेंस शीट के फिगर्स हैं, इसके बारे में अब बात नहीं करेंगे। अब हम कुछ थोड़े बहुत ग्राफ्स देखते हैं। कंपनी ग्राफ काफ़ी अच्छे बनाती है। और अगर आप देखें रिटेल स्पेंड्स, अब हम कुछ ऐसे ऐसे फिगर डिस्कस करेंगे बिजनेस से रिलेटेड जो आपको मदद करेगा। अगर आप SBI card के लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, जैसे हमारे हमारे जैसे हम SBI card में बहुत बड़े लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, हम काफ़ी बुलिश है इस पर, तो इसलिए हमें ये काफ़ी पढ़ना पसंद है। तो आइए हम देखते हैं रिटेल स्पेंड जो कि प्री कोविड लेवल पे हो गया, डेली एवरेज करीबन 125% से बढ़ा है और वहीं पे जो Q two F Y twenty one में था 117% था प्री कोविड लेवल का, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। और उसी के साथ अगर हम बात करें न्यू अकाउंट्स, यहाँ पे डेली एवरेज जो रहा है एक सौ चौंतीस प्रतिशत से रहा है और वहीं पे अगर आप Q two F Y twenty one से कंपेयर करते हैं तो एक सौ सात प्रतिशत रहा है। मार्केट शेयर हम बता चुके हैं आपको, एडुकेट प्रोविजन इसके बारे में भी बात कर दिया है, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो काफ़ी अच्छा है। और जो डिजिटल स्पेंड है कंपनी का, अगर आप बात करें एसबीआई ने क्या क्या लॉन्च किया है तो बड़ी बड़ी पार्टनरशिप्स है, Paytm SBI card, Paytm SBI card select, BPCL card, Delhi metro card और इसी के अलावा यहाँ पे कुछ फेस्टिव यहाँ पे चालू किए, फेस्टिव ऑफर्स भी दिए गए। अगर हम प्रॉफिटेबल ऑपरेशंस देखें 210 करोड़ रहा है यहाँ पे पैट और ये सभी चीज़ें हैं, improving market share, growing portfolio, asset quality, adequate liquidity, ये सब चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। R O A, R O E ये सब भी हो चुका है हमारा। अगर उसके अलावा हम नाइन मंथ के फिगर कोई खास नहीं होते। अभी न्यू अकाउंट्स जो हमने देखे, अच्छा चलिए न्यू अकाउंट्स देखते हैं कितने नए अकाउंट्स खोले गए हैं।
क्वार्टर थ्री में करीबन नौ लाख अठारह हज़ार नए अकाउंट खोले गए हैं और उसी के अलावा रिटेल स्पेंड्स हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। और अगर हम अब बात करें कॉर्पोरेट स्पेंड की, यानी कुछ बैंक के जो कॉर्पोरेट स्पेंड्स होती है, मतलब कॉर्पोरेट मेंबरशिप के थ्रू जो कार्ड दिए जाते हैं, तो वो काफ़ी अच्छे रहे हैं। आप इसे कंपेयर करेंगे अगर हम क्यू टू से कंपेयर करें तो। उसी के अलावा हम बात करते हैं कार्ड इन्फोर्स, तो यहाँ पे कंपनी ने अपना मार्केट शेयर बताया है, जो कि अगर आप देखें जून में 18.5 था, फिर बढ़ के 18.8 हुआ, नवंबर में 18.8, एफ वाई ट्वेंटी में 18.3 था। अगर हम स्पेंड्स की बात करते हैं तो एफ वाई ट्वेंटी वन तक का यहाँ पे जो फिगर दिया गया है वो 20.1% है। Quarter three F Y twenty one से यहाँ पे अभी तक 20.2% है। तो ये सभी यहाँ पे स्पेंड्स का मार्केट शेयर हुआ। न्यू कार्ड्स हम लोग वापस बात कर रहे हैं, कंपनी बार बार ये सेम फिगर आती है। उसी के अलावा अगर हम और बात करें तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दी गई है। रिसीवेबल पर कार्ड्स है, यहाँ पे स्पेंड पर कार्ड अगर आप देखना चाहते हैं तो करीबन एक लाख चौंतीस हज़ार रुपये यहाँ पे स्पेंड पर कार्ड होता है, और वहीं पे जो पिछला फिगर था एक लाख दस हज़ार करोड़ का यहाँ पे ये था। उसी के अलावा यहाँ पे रिटेल स्पेंड्स है, बाकी सब और भी चीज़ें हैं, इसको हम लोग ब्लॉग स्पॉट में कवर करना चाहेंगे। चलिए एक और चीज़ डिस्कस करेंगे अगर हम आप आ, जानना चाहते हैं तो ये है कि यहाँ पे एक एसेट लाइबिलिटी प्रोफाइल है। देखिए इनफ्लोज और आउटफ्लोज से यहाँ पे आपको पता पड़ेगा, तो ये आप, आप देख सकते हैं एसेट लाइबिलिटी प्रोफाइल होती है और इसका मैच्योरिटी होता है। अगर हम क्यूमुलेटिव मिसमैचेस देखें, बेसिकली आउटफ्लोज कितना है एक से सात दिन में, आठ से चौदह दिन में, तो ये सब यहाँ पे कंपेयर किया है। जो आप लाइट ब्लू कलर का देख रहे हैं वो इनफ्लोज है और आउटफ्लोज उन्हें पे करना है। तो बेसिकली ये एसेट लाइबिलिटी प्रोफाइल है, ये जितनी ज़्यादा अच्छी हो उतना अच्छा है, मतलब इनफ्लोज ज़्यादा होने चाहिए, आउटफ्लोज कम होने चाहिए। तो केवल अगर हम पाँच साल से ज़्यादा का देखें तो यहाँ पे प्रॉब्लम है, बाकी कई जगह प्रॉब्लम नहीं है। उसी के अलावा वेल मैच्ड एएलएम कंपनी ने लिखा है तिरपन अट्ठा से अड़चास, तिरपन अड़चास करोड़ की sanction bank lines unutilised and available at the drawn as of December twenty। करीबन साढ़े पाँच हज़ार करोड़ का लोन सैंक्शन है जो कभी भी बैंक उठा सकती है। उसी के अलावा अगर हम बात करते हैं बोरोइंग कंपोजिशन की, तो बैंक से है, कॉमर्शियल पेपर और डिबेंचर। तो ये सारी चीज़ें रही। ये हमारा वीडियो यहीं ख़त्म होता है। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए हमारे चैनल, शेयर कीजिए हमारे चैनल को, और ये वीडियो भी शेयर कीजिए हमारे सभी SBI card के शेयर होल्डर्स के साथ, और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाइएगा। अगर आप जानना चाहते हैं SBI card पे हमारा ओपिनियन क्या है, तो देखिए हम लोग काफ़ी बुलिश है। रिजल्ट अगर आप बात करते हो तो केवल म्यूटेड रहे हैं, मैं अगर आपको बोलूँगा इतने अच्छे नहीं रहे, लेकिन एनपीए फिगर्स अच्छा है, तो जो स्टॉक में अभी तेज़ी देखने को मिली है वो जस्टिफाई करती है। लेकिन अभी यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। ओवरऑल जो हमारा टारगेट है लॉन्ग टर्म टारगेट अभी हम देंगे। लॉन्ग टर्म टारगेट जो हमारा है तेरह सौ करोड़ रुपए का, तेरह सौ रुपए का है, सॉरी, वो इस स्टॉक के लिए एफ वाई ट्वेंटी वन का है। शॉर्ट टर्म टारगेट अभी हम नहीं देना चाहेंगे क्योंकि अभी थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी रहेगी और यहाँ पे हमें कोई शॉर्ट टर्म कोई ग्रोथ भी नहीं दिख रही है, क्योंकि जो प्रॉफिट है वो काफ़ी कुछ खास नहीं आए हैं, लेकिन शेयर में तेजी आई है तो हो सकता है शॉर्ट टर्म पीरियड में आपको प्रॉफिट बुकिंग लिखे, लेकिन ओवरऑल हमारा बहुत ही पॉजिटिव है। ये बाय ऑन डिप्स वाला शेयर है, ये ऐसा शेयर है जो फाइनेंशियल सेक्टर का हमारा बेस्ट पिक है, आवर फेवरेट स्टॉक। ये वीडियो यहीं खत्म होता है। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे चैनल को। Thank you.